23 मार्च 2017 ये वो तारीख है जिस दिन गेमिंग की दुनिया में एक गेम ने दस्तक दी वो गेम था PUBG प्लेयर अन्नाउन बेटल ग्राउंड्स इस गेम ने आते ही अपना एक अलग ही इतिहास लिखा गेमिंग की दुनिया के सभी रिकोर्ड्स इसने निश्ते नाबूत कर दिये और हो भी क्यो ना इससे जुड़ी हर एक चीज़ का अपना एक अलग महतव अपनी एक अलग कहानी थी अब तक ना जाने कितने बेटल ग्राउंड्स गेम आए और गए लेकिन ये सबसे हटके था और ये एक गेम नहीं था गेमिंग के चाहने वालों का इमोशन था लेकिन पपजी से जुड़ी बहुत सी बाते ऐसी है जो आपको पता नहीं होगी तो आज के इस एपिसोड में हम पपजी से जुड़ी कुछ एसी ही बातों के बारे में जानेगी तो ज्यादा समय बरबाद ना करते हुए आज के इस एपिसोड में आगे बढ़ते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नहीं है या अभी तक चैनल को सस्काइब नहीं किया है तो चैनल को सस्काइब करें और पास के बेल लाइकिन को ओल पे कर लें ताकि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले और हाँ वीडियो को एक लाइक जूर से कर दीजिएगा ये तो सभी को पता होगा कि पबजी को ब्रेंडन ग्रीन ने बनाया था लेकिन भहुत कम लोगों को ये पता है कि वो पहले एक फोटोग्राफर थे और थोड़ी भहुत वेव डिजाइनिंग जानते थे पबजी यानि प्लेयर नाउन बेटल ग्राउंड जो है उसका कॉंसेप्ट एक जापानी मुवी दट टू थाउजंड से इंस्पायर है इस मुवी में भी कुछ लोगों के एक आईलेंड पर छोड़ दिया जाता है और ये सभी आपस में लड़ते हैं और अंत में सिर्फ एक ही बसता है क्यों है ना बिल्कुल सेम कुसेम चलो गेम के कॉंसेप्ट को तो आप समझी गए होंगे तो आप जान लेते है कि इस गेम का नाम पबजी ही क्यों रखा गया दरशल इस गेम के पापा यानि की ब्रेंडन ग्रीन जिन्नों ने इस गेम को बनाया वे इसे बनाने से पहले आर्मा टू नाम का एक गेम बहुत खेला करते थे और इस गेम में उन्होंने अपना नाम PlayerUnknown रखा था तो अब आप समझी गए होंगे न कि कहां से आया पबजी दरसल ब्रेंडन ग्रीन का इन गेम नेम था PlayerUnknown और उसी को उन्होंने अपने इस गेम का नाम दे दिया इस गेम की कुछ ऐसी भी जगए हैं जो असल में एक्जिस्ट करती है इस दर्थी पर इन जगों को आप इरेंगल और सेनोक वाले मेप में देख सकते हैं जैसे कि पोचिंग की रियल लाइफ में रूस के मोरदाविया शेतर में एक छोटी से गाउं में हैं चलो अब जब मेप की बात आ ही गई है तो पबजी में जो इरेंगल नाम का मेप होता है क्या आपको मालूम है उस मेप का नाम कैसे पड़ा इसके फिछे बहुत मस्त कानी है अगर आपको नहीं मालूम तो अब आप जान लीजिए पबजी के जो क्रेटर हैं ब्रेंडन गरीन उनकी बेटी का नाम एरेन था और इसे अगर आप एंजल से कॉम्बाइंड करेंगे तो एरेंजल बनता है तो ऐसे मिला मेप को अपना नाम दरसल हम इसे एरेंगल एरेंगल एसे ही करते रहते हैं अचल में वह है इरेंजल है और इस मेप को ब्रेंडन गरीन ने खुद से डिजाइन किया था अगर आपने कभी पबजी को खेला हो तो आपको पता होगा कि पबजी खेलने वालों को सबसे ज़्यादर बल्यूज जोन का लगता है ये एक तरह का सरकल होता है जो समय के साथ चोटा होता रहता है और पलेयर्स को इस सरकल के अंदर ही रहना होता है बाहर रहने पर ये सरकल काड़ता है यानि कि उनकी हैल्थ कम होती जाती है और एंड में वो मर जाते हैं और गेम में ज्यादतर लोग इस से ही मरते हैं पबजी में बल्यू जोन का जो आइडिया है दरहसल वो सोवियत संग की सेना से लिया गया है यानि कि गेम में बल्यू जोन एड़ करने का आइडिया सोवियत संग की सेना से इंस्पार्ड है यह तो सभी को पता ही होगा कि दरसल में विनर विनर चिकन डिनर है क्या अगर आपको पता नहीं है तो मैं आपको बता देता हूं कि दरसल 19 वी स्थाप्टी में जुए का एक खेल खेला जाता था और इस गेम में जब कोई ज्यादा पेशे बटोर लेता था यानि यूँ कहे जीत जाता था तो बाकी के टेग लाइन फेमस हुई थी और उशी को इन लोगों ने गेम में एड कर दिया जो कि काफी ज्यादा यूनिक लगती है क्या आपने कभी इस गेम में विनर विनर चिकन डिनर किया है कोमेंट में जुरू बताईएगा तो आज की इस एपशोड में बस इतना ही आज की इस ए बहुत कुछ है जो बताना बाकी है तो अगर आप चाहते हैं मैं इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट बनाऊं तो कॉमेंट जुरूर कीजिएगा और इस वीडियो को जादा जादा लाइक और शेयर कर दीजिएगा साथ ही अगर चैनल पर पहली बार आए है यह वी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब करकर पास के बल आइकन को जुरूर से ओल पर कर लें ताकि आने वाले ऐसा ही और भी इंट्रेंश्टिंग और अमेजिंग वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले तो अब मुलाकात होगी अगले एपिसो